Hello everyone welcome to the class this is मैं एज पर विज्ञान, जहाँ नहीं छूटेगा आपको विज्ञान। फ्रेंड्स कैसे हो आप सब? बढ़िया हो, मस्त हो, झकास हो, पढ़ाई कैसी चल रही है और आप लोगों का सिलेबस कहाँ तक कंप्लीट हो चुका है, मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताना। और फ्रेंड्स आपका एक फ़र्ज़ बनता है कि मुझे ये चीज़ आप जरूर बताओगे, क्योंकि उसी हिसाब से हमें पढ़ाई करनी है ना ब्रो। अब सुनो मेरी बात, आज हम लोग मिले हैं thermodynamics के लेक्चर नंबर फोर पर। लेक्चर नंबर वन, टू और थ्री हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं और थोड़े बहुत थोड़े बहुत क्या हम लोग सेवेंटी परसेंट कॉन्सेप्ट को क्लियर कर चुके हैं। और फ्रेंड्स आज भी आज भी पहले की तरह वीडियो के एंड में मुझे कमेंट बॉक्स में थैंक्स कहे बिना नहीं जाओगे। फ्रेंड्स कहोगे सर सच में आपने इस चैप्टर को बहुत ही ज़्यादा ईजी बना दिया है, आखिर मैं आया किस लिए हूँ, आपके सारे कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए फ्रेंड्स, ठीक है। तो आज हम लोग thermodynamics के लॉज के बारे में पढ़ेंगे। क्लियर है मेरी बात? तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखो समझना मेरी बात, thermodynamics laws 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 laws, जैसे न्यूटन्स के लॉज, सबके लॉज होते हैं, उसी तरीके से thermodynamics के वही एक लॉज होता है, लॉ होता है। Zeroth law, first law, zeroth law, first law and second law, सब पढ़ेंगे, क्लियर करेंगे सब कुछ। समझो मेरी बात। सबसे पहले आता है जीरोथ लॉ। क्या है जीरोथ लॉ? समझो, जीरोथ लॉ ये कहता है, जीरोथ लॉ ये कहता है कि अगर, अगर कोई भी दो सिस्टम्स का टेम्परेचर सेम है, टेम्परेचर सेम है और वो दोनों सिस्टम थर्मल इक्विलिब्रियम में है, यानी अब, अब एक ही बात बताओ, एक बात बताओ, जब टेम्परेचर सेम है तो ऑटोमेटिकली थर्मल इक्विलिब्रियम हो जाएंगे। तो अगर टेम्परेचर सेम है उनका और वो थर्मल इक्विलिब्रियम है तो ऑटोमेटिकली जो थर्ड जो सिस्टम होगा वो खुद के खुद थर्मल इक्विलिब्रियम में हो जाएगा, यानी उसका टेम्परेचर खुद के खुद कांस्टेंट हो जाएगा। क्लियर है मेरी बात? यही चीज कही जीरोथ लॉ ने। क्या कही? इफ टू सिस्टम डेफिनेशन पढ़ लेना, सिस्टम ए एंड बी, अगर ए एंड बी क्या है थर्मल इक्विलिब्रियम में है तो क्या होगा, जो अदर सिस्टम होगा सी जो होगा वो भी क्या होगा थर्मल इक्विलिब्रियम में ही होगा उस दोनों सिस्टम के साथ। जैसे क्लियर समझाता हूँ मैं आपको, देखो मान लो, मान लो, मान लो, समझो, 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 A and B, A and B and C, ये तीनों क्या है, एक सिस्टम है। अब मान लो ए से मैंने सी को हीट दी, तो मान लो दोनों का टेम्परेचर, इन दोनों का टेम्परेचर सेम हो गया। क्यों टेम्परेचर सेम हो गया? क्योंकि एक इनके बीच में कंडक्टिंग वॉल है। क्लियर है इतनी बात? कंडक्टिंग वॉल क्या है, इंसुलेटिंग वॉल क्या, हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, और जिसने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है जाके देखो, नहीं तो ये समझ कुछ नहीं आने वाला। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है भैया देख लो ना जाके, समझ नहीं कर बात। देखो अब अगर ए और बी का टेम्परेचर सेम है, ए और बी, ए सॉरी ए और सी का टेम्परेचर सेम है, सेम है, ठीक है, तो सी और बी का भी सेम होगा, बिल्कुल ठीक है भाई। तो ए और सी का, यानी ए और सी अगर थर्मल इक्विलिब्रियम में है एंड बी और सी थर्मल इक्विलिब्रियम में, यानी कोई भी दो सिस्टम थर्मल इक्विलिब्रियम में, चाहे बी सी बोलो चाहे ए सी, तो क्या होगा, बेशक इनके बीच में ए और बी ये दोनों भी क्या होंगे उस वक्त, ये दोनों भी थर्मल इक्विलिब्रियम होंगे, बेशक उनके बीच में इंसुलेटिंग वॉल ही क्यों ना हो। क्या होगा, ए और बी, ए एंड बी भी आपस में थर्मल इक्विलिब्रियम में होंगे। ये कहा जीरोथ लॉ ने, क्लियर। बेशक उनके बीच में इंसुलेटिंग वॉल हो, उससे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता फ्रेंड्स, कुछ नहीं पड़ता गाइज। समझो ना यहाँ पे बात जो कह गई है, इसमें मत ध्यान दो, इनसे इनके बीच में इंसुलेटिंग वॉल है, कंडक्टिंग वॉल क्या है, कुछ नहीं, बस ध्यान दो जीरोथ लॉ पे। आखिर जीरोथ लॉ क्या है, क्या रहा है, ये हमें ध्यान देना बस। समझ आ गई? जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, आगे देखते हैं, जल्दी से ले लो। अब आगे देखो first law of thermodynamic. First law of thermodynamic ना एनर्जी कंजर्वेशन पे ही बेस्ड है। बचपन से क्या पढ़ते आ रहे हो एनर्जी कंजर्वेशन का लॉ, क्या पढ़ते आ रहे हो कि the energy can neither be created nor be destroyed but it can be change from one place to another, ये पढ़ते आ रहे हो बचपन से। अरे यार अब स्टैंडर्ड क्लास में आ गए यार, भूल जाओ, बचपना नहीं है अब, अब स्टैंडर्ड आ गए हम, स्टैंडर्ड है यार, स्टैंडर्ड। तो बचपना नहीं, बचपन वाली नहीं याद रखना, ठीक है वो भी ठीक है, लेकिन अब क्या समझना है वो देखो। अब क्या कहता है फर्स्ट लॉ, अब स्टैंडर्ड पढ़ेंगे, बड़े हो गए हम लोग, बड़े हो गए हैं, बड़े हो गए हैं। देखो क्या कहता है, क्या कहता है कि ये लॉ कहता है, है तो एनर्जी कंजर्वेशन भी बेस है, लेकिन अब क्या पढ़ना है कि जो हीट, मान लो कोई सिस्टम को हीट जो दी जा रही है, हीट जो दी जा रही है वो सम के इक्वल होगी किसके, increase in internal energy and work done. कैसे समझाता हूं मैं, देखो सिस्टम को कोई वर्क, जैसे कोई सिस्टम है, देखो ये समझो, ये सिस्टम है, ठीक है, ये लगा है हमारा पिस्टून, मतलब कि पिस्टन, ठीक है, ये मैंने गैस भर दी इसके अंदर, गैस गैस गैस, ये मैंने हीट दी। अब जो मैं हीट दूंगा इसके अंदर, तो जो भी इसके इंटरनल एनर्जी होगी वो, और इस हीट की वजह से जो भी इस सिस्टम के अंदर वर्क हुआ है वो, तो इन, वो इंटरनल एनर्जी और इसमें जो वर्क डन हुआ है, इस दोनों का सम हीट के इक्वल होगा, गिवन हीट के इक्वल होगा। क्लियर है ये बात? यही कही जाती है first law of thermodynamic in standard class bro, समझे मेरी बात? यही है कि जो हम हीट दे रहे हैं, गिवन हीट ऑफ जो सिस्टम को हीट दी जा रही है वो इक्वल होगी इंक्रीज इन इंटरनल एनर्जी, जो भी इंटरनल एनर्जी में चेंज हो रहा है उसके इंक्रीजमेंट में, ठीक है, और किसके वर्क डन बाय सिस्टम, और सिस्टम के द्वारा जो भी वर्क डन हो रहा है। अब यहाँ पे सिस्टम के द्वारा क्या वर्क डन हो रहा है ये मैं आपको क्लियर करता हूँ, समझना मेरी बात, समझना, इसको मैं रब कर देता हूँ, एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, देखो समझना मेरी बात। जैसे ये हमारा कंटेनर हो गया, क्लियर है, ये मैंने लगा दिया पिस्टन, ठीक है, पिस्टन, ये मैंने इसके अंदर भर दी गैस, आइए रामा गैस जी, गैस हीट दे रहे हैं यहाँ से, ये मेरे मैंने भर दी गैस। अब यहाँ पे कॉन्सेप्ट अपना क्लियर करना, क्या चीज़ मैं कह रहा हूँ, क्या चीज़, यहाँ पे जो हीट दे रहे हैं हम, ये हीट दे रहे हैं किसके इक्वल है, इंटरनल एनर्जी और sum of work done by system, system के द्वारा जो वर्क हुआ है उसके। कैसे, अब मान लो मैं इसको हीट दे रहा हूँ, तो जब हीट दूँगा मैं इसको तो ये क्या होगा, ये इसको मतलब जब हीट होगा तो ये गैस जो है एक्सपेंड होगी, ये जो गैस है जब मैं इसको हीट दूँगा तो गैस जो है एक्सपेंड होगी, तो एक्सपेंड होगी तो पिस्टन क्या होगा, ये ऊपर उठेगा, जो पिस्टन है ऊपर उठेगा, अब पिस्टन ऊपर उठेगा तो वॉल्यूम क्या है बढ़ जाएगा, वॉल्यूम जो है वो बढ़ जाएगा, बढ़ जाएगा कि नहीं बढ़ जाएगा, पिस्टन ऊपर उठेगा तो इसके अंदर का वॉल्यूम बढ़ जाएगा, लेकिन प्रेशर तो नहीं बढ़ रहा, प्रेशर तो कांस्टेंट ही है, तो प्रेशर चेंज नहीं होगा, बस वॉल्यूम बढ़ता है। तो इन दोनों में रिलेशन क्या बनता है, प्रेशर और वॉल्यूम का। क्लियर है, बस इतनी छोटी सी बात थी। तो इस तरीके से मैं क्या कर सकता हूँ, ये तो वर्क डन हो रहा है, इसका मतलब गैस ने वर्क डन किया, हाँ भाई वर्क डन तो किया, क्या वर्क डन किया कि वॉल्यूम बढ़ गया और प्रेशर तो कांस्टेंट रहा, तो ये वर्क डन किया, उसने वॉल्यूम बढ़ा दिया गैस ने। तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, मैं इसको इस तरीके से भी लिख सकता हूँ, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इसको शफ करके, मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, समझना मेरी बात, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ del Q equal del U plus pressure into volume नहीं लिख सकता, लिख सकता हूँ कि नहीं, क्योंकि चेंज इन वॉल्यूम ही तो हो रहा है, प्रेशर तो कांस्टेंट है, तो बस ये भी लिख सकता हूँ, ये भी लिख सकता हूँ, change in volume, change in volume. ये वीडियो रुकी नहीं, मैंने दो बार बोला है, ठीक है। <laughs> समझो मेरी बात, प्रेशर वॉल्यूम इसको लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते, लिख सकते हैं ना, क्लियर है। चलो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ते हैं जल्दी से। अब कुछ गलतियाँ कर दी फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics ने, क्या गलती कर दी भाई, देखो गलती जब भगवान से हो जाती है तो यार ये लॉ क्या है, सही कह रहा हूँ ना, गलतियाँ होती रहती है, होती रहती है, कुछ खामियाँ निकलती रहती है, गलतियाँ निकलती है, कोई बड़ी बात नहीं है, समझो क्या है। First, it does not indicate the direction of heat transfer. देखो हीट का जो ट्रांसफर हो रहा है, पहले ये बताओ फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics समझ आया, क्या होता है कि जो भी हम हीट देते हैं किसी सिस्टम को वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाती है, एक इंटरनल एनर्जी के रूप में और एक वर्क डन के रूप में, क्लियर है। तो क्या होता है जो हम हीट ट्रांसफर करते हैं तो क्या बताया, it does not indicate the direction of heat transfer. तो जो भी हीट ट्रांसफर हो रही है, हीट ट्रांसफर जो भी हो रही है उसकी डायरेक्शन नहीं बताई कि वो कहाँ से होगी, उसको कोई डायरेक्शन नहीं बताई वो कहाँ से हीट ट्रांसफर होगी। पहली खामियां ये थी, यानी पहली लिमिटेशन ये थी। सेकंड लिमिटेशन क्या, it does not tell about the condition under which heat can be converted into work. क्या नहीं बताया, ये भी नहीं बताया, it does not tell about the condition under which heat can be converted into work. यानी कि हीट जो है वर्क में कन्वर्ट होती है, लेकिन कैसे होती है, किसके अंडर में होती है, कैसे होती है कन्वर्ट, ये भी नहीं बताया वर्क डन में, पूरी मतलब नहीं बताया ये चीज़ फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics में, ठीक है। एक बार दोबारा पढ़ने ला तभी समझ आएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं यहाँ पे स्टार लिख देता हूँ, स्टार। लिमिटेशंस वगैरह अगर आ गई तो आप ये, ये पॉइंट लिख दोगे, अच्छे अच्छे खासे मार्क्स में जाएंगे। अब दस बारह तो नंबर मिलेंगे नहीं, एक नंबर मिल जाएगा। पढ़ना ध्यान से सुनना। It does not tell about the condition under which heat can be converted into work. कैसे होती है हीट, कैसे होती है हीट वर्क में कन्वर्टेड, ये नहीं बताया। अंडर विच किसके अंडर में, ये नहीं बताया, ठीक है, उसकी कंडीशन ही नहीं बताई गई, ठीक है। अब थर्ड क्या, it does not tell up to which extent heat can be converted into mechanical work continuously. ये भी नहीं बताया कि जो एक्सटेंट हीट है, क्या है, जो एक्सटेंट हीट है वो मैकेनिकल वर्क में कंटिन्यूसली, कंटिन्यूसली, ठीक है, ये हम जानते हैं कि क-, वो मैकेनिकल वर्क में होगी, वर्क कंप्लीट करी मैकेनिकल वर्क में, लेकिन कब तक वो कंटिन्यूसली चलती रहेगी, कब तक, कोई टाइम वगैरह कुछ नहीं बताया। ये भी खामी बता दिया, ये भी लिमिटेशन बता दी। क्लियर मत, एक बार दोबारा इसको पढ़ लो, समझो। पहला क्या बताया, डायरेक्शन नहीं बताई हीट ट्रांसफर की। दूसरा क्या नहीं बताया, it does not tell about the condition under which heat can be converted into work. ये भी कंडीशन नहीं बताई, ये भी कंडीशन नहीं बताई कि किसके अंडर, किसके अंडर में जो हीट है वो कन्वर्ट होगी वर्क में। क्लियर है। दूसरी, तीसरी बात क्या नहीं बताई, it does not tell about up to which extent heat, कौन जो एक्सटेंट हीट है वो be converted into mechanical work, क्या वो जो मैकेनिकल वर्क में कन्वर्ट हो रही है कंटिन्यूसली होगी, कंटिन्यूसली होगी, ये भी नहीं बताया। टाइम नहीं बताया कि कब तक होगी, कहाँ तक होगी, उसकी क्या लिमिट है होने की, ये भी नहीं बताया। समझो मेरी बात, क्लियर है इतनी बात? जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, आगे बढ़ते हैं। अब देखो सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics, आपने समझ लिया जीरोथ लॉ और फर्स्ट लॉ, अब और उसके लिमिटेशन भी पढ़ ली। अब देखो सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics क्या है। बेसिकली ये तो दो लोगों ने डिफाइन किया, दो लोगों ने, दो लोगों ने अपनी अपनी बताई, अपनी अपनी फीलिंग्स बताई, मतलब फीलिंग्स नहीं, एक्सपेरिमेंट किए, खोज की बहुत डीपली जाके, फिर उन्होंने बताया, अपनी अपनी स्टेटमेंट दी उन लोगों ने। क्या क्या दी? सबसे पहले एक कैल्विन प्लैंक्स जी थे, उन्होंने दी अपनी स्टेटमेंट, और एक क्लॉसियस जी थे, उन्होंने दी अपनी स्टेटमेंट। दोनों ने अलग-अलग स्टेटमेंट को अपने गिवन किया, डिस्क्राइब किया। पहले हम समझते हैं कैल्विन जी ने क्या कहा। कैल्विन प्लैंक्स का स्टेटमेंट जो था वो क्या कहता है, क्या कहता है, it is impossible to, it is impossible to such engine that can be convert complete heat into without loss. क्या कहा जा रहा है, ये क्या कहता है कि ये इम्पॉसिबल है, ये पॉसिबल ही नहीं है कि किसी भी हीट को, हीट को किसी भी इंजन में कंप्लीटली, कंप्लीटली वर्क में कंप्लीट किया जा सके।
without any loss. कहने का मतलब ये, ऐसा वर्ल्ड में ऐसा कोई इंजन ही नहीं बना, इंजन है ही नहीं ऐसा जो 100% आपको वर्क दे हीट हीट का, यानी हीट ले वो, ये जो इंजन है वो हीट ले और आपको 100% वर्क न दे विदाउट एनी लॉस, बिना बिल्कुल बिना मतलब कि बिना किसी लॉस के, हीट को लॉस ही ना करे बिल्कुल भी, और पूरा का पूरा जितने हीट आपने दी उस पूरे हीट का वर्क डन आपको दे दे। ऐसा कोई इंजन ही नहीं बना और ये इम्पॉसिबल भी है। बस ये थ्योरिकली इंजन हो सकता है, जैसे हम अभी हीट इंजन पढ़ेंगे, कार्नोट इंजन, तो हम, मैं उसमें सारी चीज़ें बताऊंगा, हम उसमें सारी चीज़ें पढ़ेंगे, सारी चीज़ें पढ़ेंगे, टेंशन मत लो। लेकिन अभी कैल्विन प्लैंक जी ने क्या कहा कि इम्पॉसिबल है कि किसी भी हीट को इंजन में, या फिर कोई भी इंजन हीट को कम्प्लीटली, कम्प्लीटली वर्क में कम, अ, क-, कन्वर्ट नहीं कर सकता बिना किसी लॉस के, वो कुछ ना कुछ तो लॉस हीट को करता ही है। क्लियर है? अब क्लॉसियस स्टेटमेंट क्या कहता है कि ये इम्पॉसिबल, क्या कहता है, इट इज़ इम्पॉसिबल, ये इम्पॉसिबल है कि जो किसी भी हीट का ट्रांसफ़र है, हीट का ट्रांसफ़र है किसी सिस्टम में या किसी भी चीज़ में, वो lower temperature to higher temperature हो। Lower temperature to higher temperature कभी हो ही नहीं सकता, कभी भी हो ही नहीं सकता बिना किसी एक्सटर्नल एजेंट के, बिना किसी बाहरी उपकरण के। क्या यही कहा कि it is impossible to transfer of heat from lower temperature to higher temperature without any external agent, बिना किसी एक्सटर्नल एजेंट के। इतना याद रखो, बिना किसी एक्सटर्नल एजेंट के किसी भी हीट का lower temperature to higher temperature transfer हो ही नहीं सकता भैया, नहीं हो सकता। क्लियर है? ये दोनों बात क्लियर हुई? एक बार दोबारा बताता हूँ आपको। कैल्विन, अ, कैल्विन प्लैंक स्टेटमेंट क्या कहता है? ये इम्पॉसिबल है, ये इम्पॉसिबल है कि कोई भी इंजन हीट को 100% एफिशिएंसी दे, यानी 100% आपको एफिशिएंसी दे, हो ही नहीं सकता। It is impossible bro. Second Clausius statement क्या कहता है? ये कहता है कि कभी भी हीट का transfer lower temperature to higher temperature हो ही नहीं सकता भैया। क्लियर है? यही कहता है, बस यही दोनों, बस यही था सेकंड लॉ ऑफ Thermodynamics. जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो भैया, जल्दी से। चलो अब आओ थोड़ा सा ओवरव्यू ले लेते हैं thermodynamics प्रोसेस का। देखो ये सारे डिस-, ये, अ, चारों चीज़ों को जो डिटेल हम अगले लेक्चर में बात करेंगे। फ्री रहो, आराम से पढ़ो। देखो अभी सिर्फ ओवरव्यू ले लो थोड़ा सा, ताकि आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाए कि कैसे होता है। देखो आइसोथर्मल प्रोसेस आइडिया जो, अ, थर्मोडायनेमिक प्रोसेस है उसकी बेसिकली चार प्रोसेस होती है। कौन सी? Isothermal process, adiabatic process, isochoric process और isobaric process. Sorry, isobaric process और आइसोकोरिक प्रोसेस, प्रोसेस, प्रेशर नहीं प्रोसेस, ठीक है। आइसोथर्मल थोड़ा सा ओवरव्यू देता हूँ आपको। आइसोथर्मल प्रोसेस क्या होता है? जहाँ पे टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है, जहाँ पे टेम्परेचर कांस्टेंट, ऐसी प्रोसेस जहाँ पे temperature will be constant, the process where the temperature will be constant is called isothermal process. Adiabatic process जहाँ पे हीट कांस्टेंट रहती है, ठीक है, वो कहलाती क्या है, एडियाबैटिक, ठीक है ना। अब आइसोबारिक प्रोसेस क्या होती है, जहाँ पे कांस्टेंट प्रेशर, जहाँ पे प्रेशर कांस्टेंट रहता है, ऐसी प्रोसेस जहाँ पे प्रेशर कांस्टेंट, और ऐसी प्रोसेस जहाँ पे वॉल्यूम कांस्टेंट बढ़ा, वॉल्यूम कांस्टेंट, ठीक है ना, कांस्टेंट वॉल्यूम, ठीक है। तो ये होती है आइसोकोरिक प्रोसेस। तो ये चारों चीजें जो हैं ये क्या है, थर्मोडायनेमिक। डिटेल में पढ़ेंगे अगले लेक्चर में, अभी फ्री रहो, मजा आ जाएगा, ठीक है। धीरे धीरे पढ़ा करो, टेंशन मत लो, टेंशन लोगे तो कुछ नहीं होगा, ज़्यादा दिमाग में प्रेशर नहीं, ठीक है। आइसोथर्मल प्रोसेस समझ आ गया, जहाँ पे temperature constant, adiabatic we can say heat constant, and isobaric process we can say constant pressure, isochoric process we can say constant volume. Clear है इतनी बात, क्लियर है? जल्दी से इसका भी स्क्रीनशॉट लो, जल्दी से ले लिया। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अब नेक्स्ट लेक्चर में। इन चारों चीज़ों के बारे में डिटेल्ड में, हम डिटेल्ड में बिल्कुल पढ़ेंगे, मजा आ जाएगा अगली वीडियो में भी, ठीक है। तो फ्रेंड्स कैसी लगी वीडियो मेरे को कमेंट में जरूर बताना, अगर अच्छी लगी तो वीडियो को प्यारा सा लाइक कर देना। बस मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, जय के लिए जय हिंद, जय भारत ब्रो, बाय बाय।